नमस्कार, मैं सबकी शिक्षा में आपका बेहत स्वागत करती हूँ आज इस विडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहती हूँ कि सैनिक स्कूल में कौन-कौन सी कक्षाओं में बच्चे दाखिला ले सकते हैं और कहां-कहां पर सैनिक स्कूल भारत में मौजूद हैं तो चलिए इन सवालों के जवाब ढूनते हैं सैनिक स्कूल में छटी से बारवी तक की कक्षाओं में बच्चों को पढ़ाया जाता है और बच्चे कक्षा छटी में, कक्षा नौवी में और कक्षा ग्यारवी में दाखिला ले सकते हैं बच्चों को कक्षा छटी में और कक्षा नौवी में दाखिला लेने के लिए entrance test यानि की दाखिला परिक्षा देनी होती है और कक्षा 11 में merit के basis पर यानि कि बच्चों के नमबरों के basis पर दाखिला होता है इन कक्षाओं में यानि कि सैनिक स्कूल में बच्चों को CBSE Central Board of Secondary Education के पाठेकरम के द्वारा पढ़ाया जाता है तो ये थी कि बच्चे कौन-कौन सी कक्षाओं में दाखिला ले सकते हैं सैनिक स्कूल में अब मैं आपको बता दूँ कि पूरे भारत में 35 सैनिक स्कूल मौजूद है जिन में से 33 सैनिक स्कूल, सैनिक स्कूल सोसाइटी और Ministry of Defence मिलकर चलाते हैं जबकि दो सैनिक स्कूल, उत्तरप्रदेश सरकार और जम्मो कश्मीर सरकार चलाती हैं अब मैं आपको बताना चाहूंगी कि कौन-कौन से राज्य में कितने सैनिक स्कूल मौजूद हैं सबसे पहली बात आंधर प्रदेश में दो सैनिक स्कूल हैं अरुनाचल प्रदेश में एक सैनिक स्कूल है, असम में भी एक सैनिक स्कूल है, बिहार में दो स्कूल मौजूद है, चतीस गड़ में भी एक ही स्कूल मौजूद है, गुजरात में एक सैनिक स्कूल है, हर्याना में दो सैनिक स्कूल है, हिमाचल प्रदेश में भी एक ही सै सेनिक स्कूल है जमू और कश्मीर में तीन सेनिक स्कूल मौजूद है जारखंड में एक सेनिक स्कूल है करनाटका में दो सेनिक स्कूल है केरिला में भी एक ही सेनिक स्कूल है मध्य प्रदेश में भी एक ही सेनिक स्कूल है जबकि महाराष्ट्र में दो सेनिक स्कूल वाइसा में दो स्कूल मौजूद है पंजाब में एक ही सैनिक स्कूल है राजस्थान में दो सैनिक स्कूल है तमिल नाडू में एक ही सैनिक स्कूल मौजूद है और उत्राखंड में भी एक ही सैनिक स्कूल मौजूद है जबकि उत्तर प्रदेश में तीन सैनिक स्कूल तो ये थी कि भारत के कौन-कौन से राज्य में सैनिक स्कूल है अगर आपके राज्य में सैनिक स्कूल है और आपको सैनिक स्कूल की विशेश ताइप पसंद है तो आप अपने बच्चे का सैनिक स्कूल में दाखिला जरूर कराएं धन्यवाद आशा करती हूँ कि आपने सब की शिक्षा को सब्सक्राइब कर लिया होगा नहीं किया है तो अभी कीजिए और घंटी का निशान दवाना ना भूले धन्यवाद नमस्कार